देखिए भाईया एक विनम्र सलाह है जब कभी किसी नए बात्थरूम में जाना पड़े तो टॉटियों के साथ थोड़ा संभल कर बरताव करियेगा अंचाही टॉटि की नौब दब जाने की एक छोटी सी भूल आपका करियर बरबाद कर सकती है एक दिन जब मैं जॉब में था हेड ओफिस में एक महत्वपूर्ण मीटिंग चल रही थी उस बीच में बात्थरूम जाना पड़ गया हाथ धोने के लिए निल चलाया तो सर के उपर का फवारा चल पड़ा बंद करने के लिए नॉब दबाया तो उसके साइड का मिस्टिक शौवर चल पड़ा तेजी से बंद करने की कोशिश में फवारा एक और से बंद होता तो दूसरी और से खुल जाता जो नॉब लेफ्ट में खुलती वो राइट में पानी फैकती जो राइट में खुलती वो लेफ्ट में और सेंटर में भिगो देती आडे, तिर्चे, गोल, उपर, सामने से लहराते हुए फबारों ने जब तक आपन पूरी तरह बंद कर पाते तब तक भहुत देर हो चुकी थी भाईया अब देखे हिंदी सिनिमा की नाईका होती तो जबरदस्त हिट सीन हो जाता अमारे बॉस चल गए और ऐसी जगे ट्रांस्वर कर दिया जहां डबबा लेकर दिशा मैदान जाना पड़ेगा और बाल्टी सी पानी खीच कर कुए पर नहना पड़ेगा नो टॉंटी, नो जंजट यह खुपसूरत आकरशक डिजाइनर मगर उलजन वाली टॉंटियों का दोर है डबलब्मेंट है बया बात्रूमों में जरूरत ना केवल सही टॉंटी को पहचानने की है बलकि उसे किस दिशा में खोलना है यह जानना भी बहुत जरूरी है कैसे खोलना है? यह भी एक लाख टके का सवाल है कभी नॉब पुश करते हैं, कभी उपर करके देखते हैं, कभी लिफ्ट करके घुमा कर ट्राई करते हैं तो कभी टॉंटी के अगले हिसे को घुमा कर देखते हैं तरह तरह के जतन करने पड़ते हैं तब जाकर खुलती है टॉंटी अच्छा एक बात और बताऊं भूत जो है वो सूनी हवेलियों में ही नहीं रहते नलों में भी रहते हैं कईसे? कईसे बताऊं कहीं कहीं आप हात टॉंटी के नीचे ले जाएए तो पाणी चालू हो जाता है वरना वो ऐसा बरताव करेंगी कि आप ना सूखे रह पाएंगे और ना सुखी तो वाश रूम के डवलपमेंट्स खयाल में रखियेगा और फिर गोशियेगा